सोचो आप देश के सबसे फेमस इंस्टीट्यूट से एमबीए कर रहे हो, जो लाखों स्टूडेंट्स का ड्रीम है। वहाँ कोर्स के लिए 18 लाख तक फीस देते हो एंड बदले में आपको मिलता है laptop, Europe trip, luxury campus, swimming pool और हर वो सुविधा जो किसी फाइव स्टार होटल से कम नहीं है। और सबसे शॉकिंग बात यह है कि आप पढ़ते तो इंडिया में हो, लेकिन सर्टिफिकेट बेल्जियम की टॉप यूनिवर्सिटी से मिलता है, वो भी 100% प्लेसमेंट फैसिलिटी के साथ। लेकिन क्या होगा जब एक दिन पता चले कि ये सब एक स्कैम था और इतने साल की मेहनत और लाखों खर्च करने के बाद आपको जो सर्टिफिकेट मिला है उसकी एक रत्ती बराबर भी वैल्यू नहीं है। शायद आपके पैरों तले से जमीन खिसक जाए। दोस्तों, इंडिया में ऐसा सच में लाखों स्टूडेंट्स के साथ हो चुका है, जिनके कई सालों तक पैसे और टाइम इन्वेस्ट करने के बाद गवर्नमेंट ने उनके सर्टिफिकेट को रिजेक्ट कर दिया। मैं बात कर रहा हूँ IIPM की, जो एक टाइम इंडिया के सबसे पॉपुलर इंस्टीट्यूट्स में से एक हुआ करता था, जो न्यूयॉर्क से लेकर दुनिया के कोने-कोने में लाखों करोड़ों रुपए का जॉब दिलाने का दावा करता था। फिर एक दिन इसी एजुकेशन सिस्टम ने एक स्कैम का रूप ले लिया। तो आइए समझते हैं कैसे ये लाखों स्टूडेंट्स के साथ ठगी करता रहा और किस तरह इसके खिलाफ उठने वाली हर आवाज को दबा दिया गया। आइए डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं भारत के अंदर हुए सबसे बड़े एजुकेशन स्कैम की कहानी। दोस्तों, साल 2006 के दौरान IIPM बहुत ही तेजी से फेमस हो रहा था। धड़ाधड़ इसके एड्स बड़े-बड़े अखबारों और टीवी चैनल्स पर छा रहे थे, जिसमें दिखता था चश्मा लगाए और चोटी बांधे एक ऐसा आदमी जो लोगों की लाइफ में क्रांति लाने का दावा करता था। इस आदमी का नाम था Arindam Chaudhury, जिसकी पहुंच यूपीए गवर्नमेंट से लेकर बॉलीवुड में अमिताभ बच्चन और शाहरुख खान जैसे स्टार तक हुआ करती थी। Arindam Chaudhury खुद को सक्सेस और Management Guru जैसे नामों से डिनोट करते थे। स्टूडेंट्स से लेकर मीडिया ऑर्गेनाइजेशन तक सभी इनके फैन हो चुके थे और इन पर ऐसा अंधा विश्वास किया जाने लगा था जैसे ये आदमी नहीं कोई देवता हो। Arindam Chaudhury के स्कैम की कहानी शुरू होती है Indian Institute of Planning and Management से, जिसे इन्हीं के फादर मलेंद्र किशोर चौधरी ने 1973 में स्टैब्लिश किया था। अब अगर हम बात करें कि आखिर IIPM इतना ज़्यादा पॉपुलर कैसे हुआ, तो इसका सबसे बड़ा रीज़न था एडवर्टाइजमेंट्स एंड कनेक्शंस। उस समय इंटरनेट बहुत ही कम लोग यूज करते थे, जिसके चलते ज़्यादातर लोग अखबार और न्यूज़ चैनल्स पर ही रिलाई करते थे और तब उनके कंटेंट पर लोग भरोसा भी करते थे। ऐसे में IIPM ने एडवर्टाइजमेंट पर खूब फोकस किया। एड की टैगलाइन रखी dare to think beyond IIT and IIM। Shahrukh Khan को ब्रांड एम्बेसडर बनाया, कैंपस के ऐसे फोटोज दिखाए जो किसी सपने से कम नहीं था। Club, swimming pool, snooker table, Europe trip, foreign universities के साथ tie up and 100% guaranteed placement. अब इससे ज्यादा किसी स्टूडेंट या उनके पेरेंट्स को क्या ही चाहिए होगा। यही सब वजह थी कि IIPM की पॉपुलैरिटी बढ़ती चली गई एंड इस पॉपुलैरिटी को और भी बूस्ट मिला बीटेक और एमबीए के क्रेज ने। लेकिन सभी के लिए आईआईटी और आईआईएम में एडमिशन पाना पॉसिबल नहीं था। ऐसे में इसकी कमाल की एडवर्टाइजमेंट की वजह से स्टूडेंट को लगने लगा कि वो IIPM से पढ़ के आईआईटी और आईआईएम से भी आगे जा सकते हैं। लेकिन कहा जाता है हर चमकती चीज सोना नहीं होती। ऐसा ही IIPM के साथ भी था।
दिल्ली के छतरपुर सहित देश भर में इसके 18 कैंपस मौजूद थे, लेकिन दिल्ली को छोड़ के बाकी के कैंपस में वो फैसिलिटीज थे ही नहीं जिन्हें एड्स में दिखाया जा रहा था। जब कुछ लोग इसके अगेंस्ट बोलने लगे तब अरिंदम उसे कवर करने के लिए या तो बड़े पब्लिकेशंस में ऐड देना शुरू कर देते थे या फिर अपने खिलाफ लिखने वाले छोटे पब्लिकेशन या वेबसाइट्स को मुकदमे की धमकी देकर चुप करा देते थे। यहाँ तक कि इन्होंने कारवां, पेंगुइन पब्लिशर, फेकिंग न्यूज और द अनरियल टाइम जैसे सार्केस्टिक पेजेस के खिलाफ सच में मुकदमा दायर भी किया था। अब एक तरफ Arindam Chaudhury अपने खिलाफ उठने वाली आवाजों को दबाने में कामयाब हो रहे थे, तो दूसरी तरफ उन्हें स्टूडेंट्स को बेवकूफ कैसे बनाना है इसके लिए उन्होंने अलग से एजेंट बैठा रखा था। जो एजेंट एक से चौबीस स्टूडेंट्स का एडमिशन कराता था उसे पर हेड पचहत्तर हजार रुपए और जो एजेंट पचास से ऊपर स्टूडेंट्स लाता था उसे पर हेड सवा लाख रुपए मिल रहे थे। अब IIPM पर शाहरुख खान का चेहरा, लग्जरी कैंपस और ढेर सारे प्रोमिसेस वाला एडवर्टाइजमेंट देख देख के लोग इसकी तरफ इतना ज्यादा अट्रैक्ट हो चुके थे कि एक अकेले एजेंट के लिए 50 या उससे ज्यादा स्टूडेंट लाना बेहद ही आसान हो गया था। इससे एक बात तो साफ था कि अगर कोई इंस्टीट्यूट अपने एक एजेंट को इतना पैसा दे रहा है तो उसकी कमाई कितनी ज्यादा हो रही होगी। आपको बता दें, इनकी एक कोर्स की फी 15 लाख से 19 लाख रुपए तक वेरी करती थी, वो भी उस समय जब महंगाई कितनी कम हुआ करती थी। अरिंदम ने IIPM के सक्सेस के लिए एडवर्टाइजमेंट का पूरा फायदा उठाया और यही वजह थी कि 2005 में मार्केटिंग पर खर्च करने वाला ये इंडिया का सबसे बड़ा ब्रांड बन गया। 2008 से 2009 में IIPM ने 202 करोड़ रुपए का रेवेन्यू जनरेट किया था, जिसमें लगभग 102 करोड़ रुपए सिर्फ एडवर्टाइजमेंट पर ही खर्च कर दिए थे। हर न्यूज चैनल्स और अखबारों पे IIPM के एड और उसके साथ लगी अरिंदम की बड़ी सी फोटो ने इन्हें हीरो बना दिया था। इस तरह से अरिंदम दिन रात तरक्की करते गए, उन्हें टीवी शोज में बुलाया जाने लगा और वो लोगों को सक्सेस मंत्र सिखाने लगे और लोग भी उन्हें ऐसे ट्रीट करते जैसे वो कोई बहुत बड़े सेलिब्रिटी हो। एंड यही वजह थी कि एक सेमिनार का वो 75 लाख रुपए तक चार्ज करते थे। इसी दौरान अरिंदम ने अपना मैगजीन छापना भी शुरू कर दिया, जिनमें से दो बेस्ट सेलिंग मैगजीन बनी बिजनेस एंड इकोनॉमी और दूसरी बिजनेस एंड मार्केटिंग। इनका अगला एम था फिल्म इंडस्ट्री में एंटर करना। इन्होंने फालतू और दो दूनी चार जैसी मूवीज को प्रोड्यूस किया और इन फिल्मों को नेशनल अवार्ड भी मिला। वो ऐसा दौर था जब किस्मत अरिंदम पे कुछ ज्यादा ही मेहरबान हो चुकी थी, लेकिन ये खुशनसीबी ज्यादा दिन तक नहीं रही। आखिरकार एक दिन इस सक्सेस का गुब्बारा फूट गया और उसके बाद जो सच्चाई निकल के सामने आया उससे लाखों लोगों के सपने टूट गए, लाखों स्टूडेंट्स का फ्यूचर खत्म हो गया और कर्ज में डूबे पेरेंट्स सर पीटते रह गए। लेकिन क्या थी वो सच्चाई और क्या था वो पूरा स्कैम, आइए समझने की कोशिश करते हैं। एक्चुअली साल 2003 में द आउटलुक नाम की एक फेमस मैगजीन ने देश भर के कॉलेजेस का एक सर्वे करवाया एंड इस सर्वे में इंडस्ट्री इंटरफेस के मामले में IIPM को चौथे नंबर पर रखा गया था। उस समय महेश्वर पेरी आउटलुक ग्रुप के पब्लिशर थे। जब उन्होंने इस सर्वे को पब्लिश किया तो उनके पास इससे जुड़ी कई लोगों की शिकायतें आने लगी। एक पेरेंट ने शिकायत की कि IIPM 100% प्लेसमेंट के नाम पे धोखा दे रहा है, क्योंकि कोर्स खत्म होने के काफी टाइम बाद भी उनके बेटे की प्लेसमेंट नहीं हुई है। इस तरह की कई सारी शिकायतों को सुनने के बाद महेश्वर पेरी ने IIPM से उनका डेटा मांगा। जब उन्होंने इस डेटा को ऑडिट किया तो इससे सामने आया कि वो डेटा पूरी तरह से फर्जी है और IIPM 100% प्लेसमेंट के दावे करके लोगों को गुमराह कर रहा है, क्योंकि एक्चुअल में प्लेसमेंट सिर्फ 50% ही था। इसके बाद महेश्वर पेरी ने जब IIPM से 100% प्लेसमेंट का डेटा शो करने को कहा तो Arindam Chaudhury ने ये कहते हुए इनकार कर दिया कि वो अपना डेटा किसी के साथ शेयर नहीं करते हैं। इससे महेश्वर पेरी को IIPM पर शक होने लगा और उन्होंने आउटलुक मैगजीन के जरिए एक नोटिस पब्लिश किया कि आगे से वो इस इंस्टीट्यूट को अपने सर्वे में शामिल नहीं करेंगे। इसके अलावा महेश्वर पेरी ने ऐसे कई आर्टिकल भी पब्लिश किए जिससे एजुकेशन सिस्टम में हो रही गड़बड़ियों को expose किया गया था। ये सब देखकर अरिंदम ने महेश्वर पेरी के साथ एक मीटिंग अरेंज की और उनके द्वारा लिखे गए आर्टिकल्स को हटाने का दबाव बनाया। जब प्रेशर ज्यादा बढ़ गया तो महेश्वर पेरी ने आउटलुक से रिजाइन दे दिया और खुद की एक मैगजीन शुरू की जिसका नाम रखा कैरियर्स 360। इस मैगजीन का फर्स्ट एडिशन अप्रैल 2009 में पब्लिश हुआ था, जिसकी थीम थी promise and delivery in educational institute. इस मैगजीन में वो अलग-अलग इंस्टीट्यूट की कहानियां पब्लिश करते थे एंड इन्हीं में से एक था IIPM। और क्योंकि अपने आर्टिकल्स के लिए वो उन इंस्टीट्यूट को क्वेश्चनियर भी भेजते थे, तो ऐसे में उनके सवालों से परेशान होकर IIPM कोर्ट पहुंचा और महेश्वर पेरी के साथ-साथ आउटलुक पर भी केस कर दिया। अब दोस्तों यहीं से इन दोनों के बीच कानूनी लड़ाई शुरू हो जाती है। अब महेश्वर पेरी ने भी दिल्ली हाईकोर्ट में IIPM से पूछताछ की इजाजत मांगी। इन सारे मुद्दों पर कोर्ट का कहना था कि अगर कैरियर 360 पब्लिक इंटरेस्ट में है तो आर्टिकल पब्लिश करे, लेकिन अपनी सफाई पेश करने के लिए आधा पन्ना IIPM को भी दिया जाना चाहिए। इसके बाद जून 2009 में एक आर्टिकल छपा जिसका टाइटल था IIPM best only in claims. Career 360 ने IIPM के दावों पर कई सवाल उठाए, जिसमें सबसे बड़ा और हैरान करने वाला सवाल था डिग्री को लेकर। अब देखा जाए तो IIPM दावा करता था कि उसके इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे स्टूडेंट्स को वो IMI बेल्जियम नाम के एक इंस्टीट्यूट से डिग्री देता है। अब उस वक्त इंटरनेट का यूज बहुत ही कम होता था, इसलिए कौन ही इसके बारे में जांच करने की कोशिश करता। ऐसे में सालों तक ना तो जांच हुई और ना ही ये भेद खुला। लेकिन यहीं पर अरिंदम ने एक गलती कर दी। साल 2009 में कुछ एडवर्टाइजमेंट्स में इस बात का दावा किया गया कि अब IIPM की डिग्री IMI बेल्जियम से नहीं बल्कि इंग्लैंड की टॉप यूनिवर्सिटीज में से एक द यूनिवर्सिटी ऑफ बकिंघम से मिलेगी। अब चूंकि महेश्वर पेरी पहले से ही IIPM पर रिसर्च कर रहे थे, इसलिए उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ बकिंघम से कॉन्टैक्ट करके सच जानने की कोशिश की एंड वहां से उन्हें पता चला कि उनका IIPM से कोई कनेक्शन था ही नहीं। इसके बाद महेश्वर पेरी ने इस सच्चाई को अपनी मैगजीन में पब्लिश कर दिया, जिसे देखकर लोग IIPM से सवाल करने लगे। ऐसे में IIPM ने अपने एडवर्टाइजमेंट्स में दोबारा से IMI बेल्जियम का नाम लिखना शुरू कर दिया। लेकिन दोस्तों महेश्वर पेरी यहीं तक नहीं रुके। जब उन्होंने IMI बेल्जियम के बारे में पता किया तो सामने आया कि खुद बेल्जियम की गवर्नमेंट ही IMI बेल्जियम से मिलने वाले डिग्री को वैल्यू नहीं देती है और जो भी इस डिग्री का यूज करता है उस पर केस भी हो सकता है। खैर, जब डिग्री को लेके इस तरह की खबरें बाहर आने लगी तो IIPM के कुछ कैंपसेस में स्टूडेंट्स ने जमकर हंगामा शुरू कर दिया। लोग सड़कों पर उतर आए और IIPM के खिलाफ नारेबाजी करने लगे। 2009 में जब देहरादून कैंपस में हंगामा हुआ तो उत्तराखंड की सरकार ने उत्तराखंड टेक्निकल यूनिवर्सिटी से इस मामले की जांच रिपोर्ट मांगी, जिसके बाद पता चला कि IIPM ने तो उनसे मान्यता ही नहीं ली है। मतलब कि एजुकेशन के नाम पे एक बहुत ही बड़ा स्कैम हो रहा था। ना कोई लेजिटिमेट कॉलेज और ना ही वैलिड डिग्री। हर रेगुलेटरी बॉडी ने इस इंस्टीट्यूट को इलीगल बता दिया। सबसे अफसोस की बात यह थी कि 2009 में इस स्कैम के उजागर होने के बाद भी 15,000 से भी ज्यादा स्टूडेंट्स को IIPM फंसाने में कामयाब हो गया।
खैर, ये सब खुलासा होने के बाद देश के अलग अलग कोने से स्टूडेंट्स ने IIPM पर एफआईआर करना शुरू कर दिया। किसी ने गलत सर्टिफिकेट पर केस किया तो किसी ने ऊंचे ख्वाब दिखाकर पैसे ऐंठने पर। उन्हीं में से एक IIPM का एक स्टूडेंट रविंद्र था, जो Arindam Chaudhury और उनकी पत्नी सहित सात लोगों के खिलाफ हजरतगंज कोतवाली में एफआईआर दर्ज कराया था। रविंद्र IIPM से MBA की पढ़ाई कर रहे थे और उनका आरोप था कि इस इंस्टीट्यूट ने इंटरनेशनल कोर्स के लिए फॉरेन भेजने के नाम पर उनसे पैसे लिए, लेकिन जब फिर भी उन्हें फॉरेन नहीं भेजा गया तो उन्होंने इंस्टीट्यूट के मैनेजमेंट से शिकायत की। अब रविंद्र की पढ़ाई पूरी हो चुकी थी, लेकिन वो उस फॉरेन जाने वाली ट्रिप में शामिल नहीं हो पाए। एंड जब उन्होंने रिटर्न कंप्लेन की तो गाली गलौज करते हुए उन्हें इंस्टीट्यूट से भगा दिया गया, जिसके बाद रविंद्र ने धोखाधड़ी का केस फाइल कर दिया। ऐसे ही IIPM पुणे के एक स्टूडेंट ने भी इंस्टीट्यूट के डीन Arindam Chaudhury और बाकी अथॉरिटीज के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई थी, क्योंकि एडमिशन के टाइम कॉलेज का कहना था कि वो स्टूडेंट्स को दो साल का फुल टाइम एमबीए डिग्री दिलाएगा, लेकिन वो बाद में अपनी बात से पलट गए और डिस्टेंस लर्निंग सर्टिफिकेट दिलाने की बात करने लगे। लेकिन दोस्तों, अरिंदम पर इन सब चीजों का कोई खास असर नहीं पड़ रहा था, क्योंकि उनके पास अभी काफी मोहरे बाकी थे। उन्होंने महेश पेरी, पब्लिशर पेंगविंग और कई छोटे बड़े ब्लॉगर्स पर केस कर डाला, जिन्होंने सिर्फ एक सिंपल सी सच्चाई लिखी थी कि IIPM को UGC से मान्यता नहीं मिली है। सबसे हैरान करने वाली बात यह थी कि साल 2013 में डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस ने IIPM के खिलाफ लिखे गए कई आर्टिकल्स को रिमूव कर दिया एंड इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स की मदद से लगभग 73 यूआरएल ब्लॉक कर दिए। Arindam Chaudhury का कहना भी था कि अगर कोई उसके पहनावे की आलोचना करता है तो वो उसे इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई उनके बिजनेस पर उंगली उठाएगा तो उसका बहुत ही बुरा असर होगा, और वही काम वो अपने खिलाफ उठने वाली हर आवाज के साथ कर रहे थे। लेकिन दोस्तों, अच्छी बात ये थी कि अब तक इंटरनेट भी इंडिया के छोटे बड़े इलाकों तक पहुंच चुका था। ऐसे में स्टूडेंट्स आपस में कनेक्ट होने लगे एंड तब उन्हें पता चला कि वो अकेले नहीं हैं जिनके साथ ये स्कैम हुआ है। ऐसे में कई स्टूडेंट्स साथ मिलकर कंज्यूमर कोर्ट पहुंचे, लंबा केस चला और आखिरकार मई 2014 में UGC ने सर्कुलर निकाला जिसमें लिखा था कि IIPM की कोई भी डिग्री वैलिड नहीं है और IIPM अब MBA, BBA, management course, management school, business school जैसे वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। साथ ही उसे अपनी वेबसाइट पर साफ-साफ लिखना होगा कि वो किसी भी स्टैट्यूटरी बॉडी से मान्यता प्राप्त नहीं है। अदालत के इस फैसले के बाद IIPM को अपने सभी इंस्टीट्यूट और कैंपसेस को बंद करना पड़ा, जिसके बाद Arindam Chaudhury ने अनाउंस किया कि वो स्टूडेंट्स को डायरेक्ट एजुकेशन प्रोग्राम ऑफर नहीं करेंगे, बल्कि IIPM दिल्ली में एक रिसर्च और ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की तरह काम करेगी। लेकिन दोस्तों, हैरानी की बात ये थी कि इतने साल से ये स्कैम चल रहा था और किसी भी स्टूडेंट को कानों कान खबर नहीं लगी। आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये सब पॉसिबल कैसे हुआ, तो आपको बता दें इसके पीछे Arindam Chaudhury का एक बहुत ही कमाल का स्ट्रैटेजी था। एक्चुअली जिन स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट नहीं होता था तो IIPM उन्हें अपने कैंपस में ही जॉब दे देता था। ऐसे में वो खुद भी इस स्कैम का पार्ट बन जाते थे एंड यही वजह थी कि ना बात कैंपस से बाहर गई और ना ही मीडिया में नजर आई। लेकिन शुरू से लेकर आखिर तक जो इंसान IIPM के खिलाफ डटकर खड़ा रहा वो थे महेश्वर पेरी, जिनके बदौलत और भी कई स्टूडेंट्स का फ्यूचर बर्बाद होने से बच गया।
अपनी हार के बाद जनवरी 2016 में IIPM ने महेश्वर पेरी और आउटलुक पर जितने भी केसेस किए थे उन सबको वापस ले लिया। साल 2019 में IIPM के दो अलमनाई ने कैलकाटा हाई कोर्ट में एक पिटीशन फाइल की, जिसमें कहा गया था कि उन्होंने शाहरुख खान का चेहरा देखकर IIPM में एडमिशन लिया था, इसलिए सजा के हकदार वो भी हैं। इस बारे में महेश्वर पेरी का कहना था कि शाहरुख खान को कम से कम तीन दिन का जेल जरूर होना चाहिए, ताकि कोई भी सेलिब्रिटी ऐसी चीजों का एडवर्टीजमेंट करने से पहले कई बार सोचे जो लोगों की जिंदगी बर्बाद कर सकता है। अब अगर हम बात करें कि फिलहाल Arindam Chaudhury क्या कर रहे हैं, तो आपको बता दें उनका एक यूट्यूब चैनल है जहां आज भी उन्हें एक सेलिब्रिटी जैसा प्रेजेंट किया जाता है। साथ ही वो एक नया प्रोग्राम भी लेकर आने वाले हैं जिसका नाम है इंडिगो। इसमें अरिंदम सहित देश और विदेश के नौ एक्सपर्ट मैनेजमेंट की नॉलेज देंगे, जिसकी फीस होगी 4.8 लाख रुपए। और सरप्राइजिंगली आज भी ऐसे कई स्टूडेंट्स होने वाले हैं जो इस भारी रकम को चुका के इस प्रोग्राम में एनरोल करेंगे। लेकिन दोस्तों मेरा इतना ही कहना है कि किसी भी प्रोग्राम या इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेने से पहले उसकी अच्छे से जांच कर लें, क्योंकि एक छोटी सी लापरवाही से ना सिर्फ आपका पैसा वेस्ट हो सकता है बल्कि आपका फ्यूचर भी दांव पर लग सकता है। बाकी दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।